मेरे आठवीं कक्षा के प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूँ आपको पहले मेरे दो प्रश्न जो हमने पहले दो वीडियो में सिखाए हैं, पहला और दूसरा, वो अच्छी तरह से समझ आ गए होंगे। आज हम आपको तीसरा प्रश्न करवाने जा रहे हैं ज्योमेट्री का। ए बी रेखा पर प्रकार द्वारा सम पंचभुज विशेष रीति से बनाओ। विशेष रीति या विधि एक ही होता है, विधि और रीति, तो आप इसमें कंफ्यूज मत होना। तो आज हम आपको तीसरा प्रश्न करके सिखाएंगे, उम्मीद है आपको समझ आ जाएगा। प्रश्न हमने लिख दिया है, ए बी रेखा पर प्रकार द्वारा सम पंचभुज विशेष रीति से बनाओ। ठीक है जी, तो हमारे पास क्या है दिया हुआ, ए बी रेखा। आप अपनी सहूलियत के अनुसार कॉपी घुमा सकते हैं और यही एक अच्छा तरीका है। जैसा कि आपको हम विद्यालय में बताते भी थे कि बच्चे क्या करते थे जब आप छोटे थे छठी में, तो कॉपी ना घुमाते हुए अपने हाथ मरोड़ देते थे, अपने शरीर को यूं, जैसे हमने कहीं चाप लगानी है, अगर इधर जा रही है तो आप ऐसे करते हैं यूं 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 इस तरह से, और ऐसे ऐसे करेंगे तो जिससे कि हमारा काम खराब हो जाता है, प्रकार कम ज़्यादा हो जाता है और कॉपियाँ फट जाती है। तो हम अपनी सहूलियत के अनुसार कॉपी घुमा सकते हैं इस हिसाब से। तो हमारे पास क्या दिया है, ए बी रेखा। इसमें हम क्या बनाएंगे, सम पंचभुज विशेष विधि द्वारा। तो आप ध्यान से सुनिए और ध्यान से इसको समझिए, आराम से सवाल करवाया जा रहा है। हम ए बी रेखा का समद्विभाजन करेंगे। समद्विभाजन आप समझते हैं कि हम आधे से ज़्यादा ए बी रेखा के आधे से ज़्यादा हम प्रकार खोलेंगे और यहाँ पर आप एक चाप लगाएंगे। उसी प्रकार दूसरे बिंदु से ये देखिए, कॉपी घुमाते हुए हमें सहूलियत होती है, हमें अपने शरीर को मोड़ने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है बच्चों, अब हम समद्विभाजन वाली रेखा यानी कि मध्यिका लगाएंगे। इसे आप पहले ही थोड़ी सी लंबी लगा लीजिए, क्योंकि अगर लंबी होगी और बच जाएगी तो हम मिटा सकते हैं, तो कोई बात नहीं। लेकिन अगर छोटी पड़ गई और हमें जोड़नी पड़े तो हो सकता है आपसे तिरछी जुड़ जाए, तो इससे हमारा सवाल गलत होने का खतरा रहता है। <clears throat> जहाँ पर समद्विभाजन हुआ वहाँ का नामकरण करते हैं पी। अब हम क्या करेंगे, ध्यान से देखिए आप इसमें क्या करेंगे कि जितनी हमारी ए बी रेखा है, ये ए से बी तक, उसके बराबर प्रकार खोलकर हम पी बिंदु से मध्यिका को काट लेंगे। ये ठीक है बच्चों, ये पी से ओ, पी से ओ किसके बराबर है, ए बी के बराबर। इसलिए आप इसे ध्यान से देखें। और अब आप क्या करेंगे, ए बिंदु से ओ बिंदु से निकलती हुई एक फिर से इसी प्रकार डॉटेड रेखा लगाएँगे और इसे ओ से आगे तक बढ़ाएँगे। ठीक है, ये देखिए कहाँ से निकली, ए से हमने शुरू की और ओ बिंदु से बाहर निकलती हुई ये आगे तक बढ़ा दी हमने। अब ध्यान रखना आपने, मुख्य पॉइंट होगा इस सवाल का, और ये जो सवाल है ये बहुत ही मुख्य, मोस्ट इंपॉर्टेंट जिसको बोलते हैं, जो परीक्षा में हमारा 70-80% आता ही आता है ये प्रश्न। पहले हमने ए बी का पूरा माप लिया था जो हमने पी से ओ तक काटा। अब हम क्या करेंगे, ए बी का आधा यानी कि ए पी, ए पी के बराबर का माप लेंगे। दिख रहा है बच्चों, इसे आप ध्यान से देखिए, ए पी के बराबर माप लिया और ओ बिंदु पर प्रकार रखकर इस भुजा को काटना है हमने, जो हमने बाद में लगाई थी। ये सिर्फ काटना है, ये ध्यान रखें, विशेष बात, सिर्फ हमने इसे काटना है और पीछे आ गए, इसका नामकरण किया हमने आर, सिर्फ काटना है। अब आपने प्रकार को वापस रखना है बिंदु ए पर, और आपने कहाँ तक प्रकार खोलना है, आर बिंदु तक। ये देखिए, और हम यहाँ से इस चाप को आगे बढ़ाएँगे और कहाँ तक, जहाँ पर ये हमारी मध्यिका को काटेगी। मध्यिका जो हमारी सबसे पहली रेखा लगी थी एक, और इसका नाम देंगे हम डी। अब मैं एक बात जो मैं हमेशा क्लास में हमें दिक्कत आती थी, यहाँ भी मैं बता देता हूँ कि क्या करते हैं बच्चे कि जब इसको ए पी के बराबर हम प्रकार खोलकर यहाँ से काटते हैं आर तक, तो कई बच्चे इसी चाप को आगे बढ़ा लेते हैं और वो गोलाई में आ जाती है नीचे इस प्रकार। तो आपने ध्यान रखना, नहीं ये चाप अभी नहीं लगेगी हमारी, यहाँ सिर्फ ए पी के बराबर हमने सिर्फ इसको काटना है, फिर हमें वापस आना है ए बिंदु पर और आर तक प्रकार खोलकर ये चाप लगानी है। जो आर डी चाप है वो कहाँ से लगी, ए बिंदु से। अब हमने कॉपी घुमानी है, पहले हमने नाप लेना है ए और बी रेखा का, ये ध्यान रखें। ए और बी रेखा का माप लिया और कॉपी हमने उल्टी घुमा दी अपनी सहूलियत के अनुसार और हमने डी बिंदु पर प्रकार रख लिया। डी बिंदु से हम प्रकार रखकर ए बी के बराबर प्रकार खुला हुआ था तो हमने एक गोल अर्धचाप लानी है ये नीचे की ओर, आधार की ओर। ध्यान से देखें बच्चों, और चाप हमारी बारीक और घनी होनी चाहिए जैसे कि मशीन की सिलाई होती है। आपके कपड़े के सूट में आपने देखा होगा। इस प्रकार से आपने, तो ये कहाँ से लगी? डी से, लेकिन किसके बराबर प्रकार खुला था? ए बी के बराबर। अब उतना ही खुला हुआ प्रकार रखना है ए बी के बराबर ही, ये है ना बच्चों, ए बी के बराबर। तो आपने क्या करना है, जो ऊपर से चाप लगी थी डी से, आपने इस चाप को काटती हुई एक चाप लगानी है बी से, और फिर ए बिंदु से ये दो जगह से ये चाप कटेगी हमारी। एक ए बिंदु से कटी तो उसका नाम आएगा हमारा ई, बी बिंदु से चाप काटी हमने, इसका नाम आएगा सी। तो ये हमारे ए बी सी और डी, आप देख रहे होंगे डी, तो सी के साथ क्या मिलेगा? डी, आर नहीं। आप पंचभुज की दूसरी भुजा लगाएंगे बी सी, पंचभुज की तीसरी भुजा लगाएंगे सी डी। ये ध्यान रखें कोई बच्चा आर को ना मिला दे। पंचभुज की चौथी भुजा लगी ई ए, और पंचभुज की आखिरी और पांचवी भुजा लगी हमारी ई डी। इस हिसाब से आपके ये देखिए पंचभुज विशेष रीति से पंचभुज किस पर? ए बी रेखा पर। ठीक है, ये आपकी कंप्लीट हो गई। दी हुई भुजा, क्षमा चाहूँगा, दी हुई भुजा आपकी पहले होनी चाहिए, यहाँ पर वो आपने लेनी है। धन्यवाद।